Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। तो आज निशा की रसोई में बनाने जा रहे हैं रक्षाबंधन स्पेशल gulab jamun. तो आप सबको रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई हो, हैप्पी रक्षाबंधन। तो चलिए बनाते हैं, वो भी हम बनाएँगे प्रीमिक्स से, जो सीमा पाउडर जैसे गिफ्ट जैसे पैकेट्स आते हैं रेडीमेड, उनसे बनाएँगे। और आप देख सकते हैं कितने रसीले और स्पंजी ये gulab jamun बनेंगे, बिल्कुल हलवाई स्टाइल, Kala jam भी बोल सकते हैं, इस तरह से बनकर रेडी होंगे। तो ये देखिए कितने टेस्टी लगेंगे ये gulab jamun जब आप बनाकर अपने भाई या रिश्तेदारों को खिलाएंगे, बहुत ही तारीफ़ मिलेगी। तो बहुत टेस्टी ये gulab jamun है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए इस तरह से पाउडर ले लिया है। ये श्रीजी कंपनी है, मतलब श्रीजी नाम है, तो इसको हमने ले लिया है, इसका पैकेट खोल लिया है। तो वैसे तो पैकेट पर सब कुछ लिखा होता है, कैसे बनाना है कैसे नहीं बनाना है। चलिए, और जिनको नहीं समझ में आता तो उनके लिए मैं इस तरह से बना के दिखाऊंगी। कुछ चीज़ें फॉलो करेंगे आप तो बिल्कुल परफेक्ट ये आपके gulab jamun बनकर रेडी होंगे। तो यहाँ पे देखिए प्रीमिक्स निकाल लिया एक बड़े से बर्तन में, और इसको दूध की जगह इसे पानी से मैं एक डो तैयार करूँगी। तो यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं इस तरह से डो तैयार करूँगी। कई gulab jamun की रेसिपी मैंने सर्व की है, जो पैकेट वाले gulab jamun आते हैं, मतलब प्रीमिक्स आता है, तो उसे दूध से मैंने गूँथा है। दूध से बिल्कुल सॉफ्ट gulab jamun बनते हैं। लेकिन अगर दूध से आप नहीं गूँथना पा चाहते हैं या नहीं है अभी आपके पास जिस टाइम ये बना रहे हैं, तो आप पानी से भी इस तरह से बनाओगे ना तो बिल्कुल परफेक्ट आपके gulab jamun बनेंगे। ज़रूरी नहीं है कि हम दूध से ही इसे गूँथें। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, इसमें बहुत ही कम पानी लगता है। अभी पहले लगता है कि ये ड्राई है, मगर इस तरह से आप जब मिक्स करोगे ना तो धीरे धीरे ये एक डो के तरह तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से एक डो तैयार कर लिया है और इसको कोई भी रेस्ट पे हमें नहीं रखना है। बस डो तैयार करने के बाद तुरंत ही परफेक्ट फटाफट इसकी लोइयाँ बनानी है, मतलब gulab jamun के शेप में लाना है। तो आप गोल लंबा जैसे आपको चाहे वैसे बना सकते हो। तो मैंने कई gulab jamun गोल बनाए हैं, तो आज उसकी जगह मैं इसे लंबे आकार में रखूंगी, जो देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा और बिल्कुल शानदार gulab jamun बनकर रेडी होंगे। तो इस तरह से हमें इसे लंबे लंबे पीसेस में कर लेना है। बहुत ही ईजिली। अगर आपके gulab jamun थोड़े से क्रैक हो रहे हैं ना, तो एक दो चम्मच पानी डालकर इसे एक सॉफ्ट कर लीजिए। और हमेशा gulab jamun बनाने से पहले हाथ पे अच्छे से इसको मसल लीजिए, फिर उसके बाद बनाइए। हाथ से मसलने से इसके क्रैक्स ख़त्म हो जाएंगे और क्रैक थोड़े बहुत होंगे भी तो gulab jamun फटेंगे नहीं, बिखरेंगे नहीं, ये याद रखिएगा। अगर आप इस तरह से आप फॉलो करके बनाओगे बहुत ही परफेक्ट gulab jamun बनेंगे।
आप ये यकीन मानना, इतने टेस्टी आपको दिख रहे हैं ना, ये इतने बड़े बड़े मैं बना रही हूँ। जब ये चाशनी में डालेंगे ना तो इसका डबल तिबल हो जाएगा ये gulab jamun. तो चलिए सब बनाते रहेंगे उधर, तब तक हम चाशनी भी इधर तैयार कर लेंगे। कढ़ाई में तेल भी रख दिया है लो फ्लेम पे गर्म होने के लिए। तो दो ग्लास पानी ले लिया है और दो ग्लास ही मैं यहाँ पे चीनी लूँगी, मतलब दो कटोरी पानी तो दो कटोरी हम यहाँ पे चीनी लेंगे। तो जितना आपका प्रीमिक्स होगा उसके हिसाब से लेना है। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम प्रीमिक्स है तो मैंने दो ग्लास पानी, दो ग्लास चीनी ली है। यहाँ पे हमें एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनानी है फ्रेंड्स, बस जैसे हाथ में चिपचिपा सा आ जाए, चीनी घुल जाए और हाथ में चिपचिपा सा लगने लगे, इतना बनाना है। यहाँ पे छः सात फ्लेवर के लिए इलायची डाल दी, आप gulab jamun गुलाब जल भी डाल सकते हो और प्लस आप यहाँ पे केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं, जो फ्लेवर आपको पसंद है वो आप डाल सकते हो। और इस तरह से चीनी को खोलने देंगे तो देखिए चीनी खोलने लगी है, तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि ये अभी तैयार हुई है कि नहीं। साथ ही साथ हम इधर gulab jamun भी तैयार करते रहेंगे, चाशनी भी तैयार होगी। तो अभी देखिए ये तेल जैसा नहीं लग रहा है और चिपचिपा सा नहीं लग रहा है, तो अभी तीन से चार मिनट और पकने देंगे। तो मैंने हाई फ्लेम पे ही चाशनी बना रही हूँ। अब यहाँ पे जो मैंने gulab jamun रेडी कर लिए हैं, लो फ्लेम पे तेल को गरम किया है, बिल्कुल गरम तेल में हमें नहीं डालना है, बिल्कुल ऐसे एक एक gulab jamun डालते जाएंगे, हल्के हल्के बुलबुले उठेंगे। इस तरह से हमें gulab jamun का जो तेल है वो गरम करना है। तो इस साइड साइड से हल्के हल्के बुलबुले से उठने लगेंगे, तो एक एक करके इस तरह से डाल देंगे। और देखिएगा आप कितने बड़े बड़े ये gulab jamun बनकर रेडी होंगे। चाशनी हमेशा इसकी चिपचिपी सी बनानी होती है, एक तार दो तार नहीं बनानी होती है, आप ये ध्यान रखिएगा। आपके जब इस तरह से चाशनी बनाओगे तो बिल्कुल रसीले gulab jamun बनेंगे। ज़्यादा मोटा हो जाएगा तो वो चीनी खाने में अच्छी नहीं लगेगी, मतलब वो कड़ी कड़ी सी चाशनी जैसे कड़ी कड़ी सी हो जाती है, जम जाती है, क्रिस्टल पड़ जाते हैं। तो आप यहाँ पे दो से तीन बूंद नींबू की डाल दीजिए, जिससे कि क्रिस्टल कभी नहीं पड़ेंगे और आपके gulab jamun की जो चाशनी है वो इसी तरह बनी रहेगी। तो देखिए तेल जैसा चमक रहा है ना हाथ पे, बस इसी तरह से हमारी चाशनी तैयार करनी थी। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। उसके बाद gulab jamun को अलग पलट कर आप इस कलर में भी आपको पसंद हो तो इस कलर में भी डाल सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा डार्क करेंगे। तो इसे अलटते पलटते डार्क करिएगा और लो फ्लेम पे ही देखिएगा। और देखिए ये डबल हो गए ना, जब चाशनी में जाएंगे तो इसके भी डबल हो जाएंगे। ये इतने परफेक्ट gulab jamun बनकर रेडी होंगे। छोटे छोटे बनाएंगे मगर ये हो जाएंगे जब चाशनी में जाकर बड़े बड़े। तो बिल्कुल हलवाई स्टाइल ये रसगुल्ले तैयार होंगे। और ये देखिए तैयार हो गया ना, कलर कितना प्यारा आया, इक्वल कलर आया है। इसे अलट पलट के ना तुरंत ही तुरंत अलटते पलटते चलाते हुए इसे सेकना है, मतलब फ्राई करना है। अगर एक ही साइड देर तक रहेगा तो एक साइड ज़्यादा डार्क हो जाएगा, एक साइड लाइट रहेगा। तो इस तरह से गर्म चाशनी में मतलब चाशनी बंद कर दी है और तुरंत gulab jamun निकालें और तुरंत डालें। ये एक gulab jamun बनाने का परफेक्ट तरीका है। अगर आप gulab jamun पहले तल के रख लोगे, फिर चाशनी में डालोगे तो आपके gulab jamun ज़्यादा फूलेंगे नहीं, रसीले हो जाएँगे, मगर जितने बड़े मेरे gulab jamun बनकर रेडी होंगे उतने बड़े नहीं होंगे। और एक मिनट भी नहीं लगेगा, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। जब तक मैं कढ़ाई में और gulab jamun डाल लेती हूँ, एक मिनट नहीं लगेगा, मेरे gulab jamun बिल्कुल रसीले और फूले फूले हो जाएँगे। पहले इसे डाल लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर दो मिनट करीब हो गए हैं, एक से दो मिनट, और मैं आपको gulab jamun अपने दिखा दूँ कितने रसीले बने हैं। ये देखिए कितने फूले फूले हैं ना, और इसमें रस पूरे भर भर के, और देखिए कितना स्पंजी है, आप देख सकते हो। अगर दबाएँगे ज़्यादा तो ये टूट जाएँगे। तो बस यहाँ पे हल्की चाशनी गर्म रहे उतने ही में ही हमें सारे gulab jamun डालने हैं। चाशनी ठंडी होगी तब भी आपके gulab jamun परफेक्ट नहीं बनेंगे और फूलेंगे नहीं। तो चाशनी का अगर ठंडी हो गई है तो उसे हल्का गर्म ज़रूर कर लें और gulab jamun गर्म ही गर्म उसमें डालें। इसी तरह से सारे बैच तैयार कर लेंगे और बहुत ही शानदार हमारे gulab jamun बनकर रेडी हुए हैं। तो आप देख सकते हो, ये देखिए कितने शानदार हैं। आप बाहर की मिलावटी मिठाइयों से बचें और घर पे बनाए शानदार मिठाई। आप जन्माष्टमी आएगी, तीज आएगा, उस पर आप बनाइए। कोई भी त्यौहार है, कोई भी फेस्टिवल है, कोई भी ओकेशन है, आप इस तरह से परफेक्ट gulab jamun बनाइए। जब आप बना कर खाओगे तो हमेशा मुझे याद ज़रूर करोगे कि ये इतने स्वादिष्ट बने हैं। आपको दिखा दूं कि कितने रसीले हैं। मैं इस तरह से थोड़ा सा दबाऊंगी और रस देखिए कितना निकल रहा है। बहुत ही स्पंजी हमारे gulab jamun बने हैं। मैं कट करके भी दिखाऊंगी, जैसे शादी पार्टी में हलवाई वाले gulab jamun होते हैं ना, तो बिल्कुल वैसे बने हैं। तो आपको अंदर तक ये अच्छे से कुक हुए हैं। कलर देखिएगा कितना बेहतरीन आया है, कितना शानदार आया है। तो ये देखिए कितने स्पंजी और कितने सॉफ्ट gulab jamun बनकर रेडी हुए हैं। और इनको मैंने डाला है और तुरंत आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। तीन से चार मिनट, मतलब जितना देर इसे तलने में लगा है ना, जितने भी पूरे gulab jamun को, बस उतनी देर का मैं दिखा रही हूँ। तो आप इनको बनाकर आपको घंटों नहीं रखने पड़ेंगे चाशनी में, चाशनी सोखने के लिए, बड़े होने के लिए gulab jamun बहुत ही बने हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में।